सो हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम अनिल चौधरी और मैंने अपनी बीटेक आईआईटी दिल्ली से कंप्लीट की है। तो मैं काफ़ी सालों से फिज़िक्स पढ़ा रहा हूँ। मैंने नीट के स्टूडेंट्स, आईआईटी जेई के स्टूडेंट्स, जेई मेंस के स्टूडेंट्स, इवन केवीपीवाई, ओलंपियाड्स और जो एनटीएससी के लिए बच्चे प्रिपेयर करते हैं उनको फिज़िक्स पढ़ाई है। तो ये जो चैनल बनाना बनाया है मैंने, इसके पीछे रीज़न यही है कि जिन बच्चों को फिज़िक्स में दिक्कत आती है, ठीक है, जिन्हें डिफ़िकल्टी फील होती है, जिन्हें लगता है कि फिज़िक्स एक बहुत टफ सब्जेक्ट है, तो मैं उन स्टूडेंट्स को बता दूँ कि अगर हम फिज़िक्स को बहुत ही बेसिक से अंडरस्टैंड करें तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पे जो भी मैं लेक्चर्स डालूँगा मेरे चैनल में, जिन्होंने भी मेरे चैनल में वीडियोस देखे हैं, ठीक है, वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे फिजिक्स के डालूँगा। इवन जो इलेवेंथ ट्वेल्थ की जो फिजिक्स है कंपटीशन के लिए, बोर्ड्स के लिए, वो भी सब मैं यहाँ पे डालूँगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, ताकि मेरे चैनल से जितने भी फिजिक्स के वीडियोस हैं उनसे आपको काफ़ी बेनिफिट हो सके। चलिए तो स्टार्ट करते हैं वेक्टर्स का Lecture-2। तो लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था कि जो वेक्टर्स होते हैं उनमें डायरेक्शन होती है, ठीक है। वेक्टर्स में एंगल्स हम कैसे देखते हैं, उनके डायरेक्शंस के बीच में जो एंगल्स होते हैं उनका मेजरमेंट कैसे किया जाता है, उस पर हमने कुछ क्वेश्चंस भी किए थे। तो जिन बच्चों ने वो लेक्चर देखा होगा उनको पता होगा, जिन्होंने नहीं देखा है, ठीक है, तो आप मेरा वेक्टर्स का Lecture-1 जरूर देखें ताकि ये क्लास आपको वहाँ से समझ में आए। तो आज हम पढ़ेंगे स्टूडेंट्स वेक्टर्स में types of vectors, types of vectors, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बहुत बेसिक से। तो सबसे पहले हम पैरेलल वेक्टर्स क्या होते हैं ये देखेंगे। बहुत बेसिक बेसिक डेफिनेशंस हैं, ठीक है, इन्हें हम समझेंगे। तो पैरेलल वेक्टर्स क्या होते हैं? ऐसे वेक्टर्स जिनके पास सेम डायरेक्शन हो उन्हें हम पैरेलल वेक्टर्स बोलते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बहुत बेसिक चीजें लिख रहा हूं, हैव सेम डायरेक्शंस। तो यानी ये बाकी किसी चीज पे कमेंट नहीं करता है, सिर्फ डायरेक्शन की यहाँ पे हम बात करेंगे। तो अगर दो वेक्टर्स पैरेलल हैं लाइक दिस और लाइक दिस, तो दे आर पैरेलल वेक्टर्स। तो पैरेलल होने के लिए मैग्नीट्यूड का सेम होना जरूरी नहीं है, ठीक है, मैग्नीट्यूड का सेम होना जरूरी नहीं है। आपकी डायरेक्शन अगर दोनों वेक्टर्स की सेम है तो आपका वेक्टर कैसा होगा, पैरेलल वेक्टर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बहुत बेसिक बेसिक चीजें हमें यहाँ पे जाननी है। दूसरे होते हैं anti parallel vectors, anti parallel vectors. अब एंटी पैरेलल वेक्टर्स की अगर हम बात करेंगे तो ऐसे वेक्टर्स में डायरेक्शन क्या होती है, हैव अपोजिट डायरेक्शन।
Have opposite direction, ठीक है। अब इन वेक्टर्स में अगर डायरेक्शन की बात करें तो ये अपोजिट में होगी। मैग्नीट्यूड का अगेन यहाँ पे हम कोई कमेंट नहीं करते हैं, सेम मैग्नीट्यूड हो सकता है, और मैग्नीट्यूड सेम ना हो तो भी वेक्टर्स एंटी पैरेलल होने के लिए डायरेक्शन क्या होनी चाहिए, अपोजिट। तो अब यहाँ पे ये जो दो वेक्टर्स हमने डिफाइन कर लिए हैं, अगर हम एंगल की बात करें तो जैसा कि हम जानते हैं कि एंगल्स के लिए हमें क्या करना होता है भाई, एक वेक्टर के टेल पे दूसरे वेक्टर का टेल रख दो, तो यहाँ पे अगर हम टेल रखेंगे तो भाई एंगल कितना आएगा, जीरो डिग्री, ठीक है। अगर इनकी बात करें तो यहाँ पे अगर हम वेक्टर्स में एक वेक्टर की टेल दूसरे वेक्टर पे रख दें तो यहाँ एंगल कितना आएगा भाई, 180 डिग्री। तो आप क्या देख पा रहे हैं कि जो हमने रेंज डिसाइड की थी वेक्टर्स के एंगल्स के लिए, हमने क्या डिसाइड किया था कि वेक्टर्स के बीच में जो एंगल हम देखेंगे वो डायरेक्शंस के बीच का एंगल होगा और उसकी वैल्यू होती है जीरो से लेकर के 180 डिग्री तक। तो आप देख सकते हैं जो उसके एंड्स हैं जीरो और 180, ये किसको बताते हैं, पैरेलल वेक्टर्स को, और ये किसको बताते हैं, एंटी पैरेलल वेक्टर्स को, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं इसमें। तो नेक्स्ट वेक्टर है हमारे पास इक्वल वेक्टर्स। अब जैसा कि हमने नाम लिया, हम यहाँ इक्वलिटी की बात करेंगे, तो डायरेक्शन के साथ भाई हम किसको अब ऐड कर लेंगे, मैग्नीट्यूड को ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे थर्ड टाइप जो होता है हमारे पास, थर्ड टाइप वो होते हैं इक्वल वेक्टर्स। इक्वल वेक्टर्स, तो इक्वल वेक्टर्स में हम क्या देखेंगे, have same magnitude and direction, have same magnitude and direction. अब Physics की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक थर्ड चीज और हम इंक्लूड करते हैं, वो क्या होती है कि Physics में इक्वल वेक्टर्स होने के लिए वो सेम फिजिकल क्वांटिटी को भी रिप्रेजेंट करने चाहिए, ठीक है। तो they must represent the same physical quantity, the same physical quantity, तो ये भी वहां पे होना चाहिए। अब क्या इसका मतलब है, जैसे मान लीजिए कि हमने दो वेक्टर्स लिए, एक ये वेक्टर है और दूसरा ये वेक्टर है, ठीक है, डायरेक्शन सेम है, दोनों राइटवर्ड्स शो कर रहे हैं, लेकिन ये वेक्टर वेलोसिटी है और ये वेक्टर टू न्यूटन है। तो आप क्या देख पा रहे हैं, velocity metre per second unit है, यहाँ पे यूनिट है न्यूटन, मतलब फोर्स की हम बात कर रहे हैं। तो एक वेलोसिटी का वेक्टर है भाई और दूसरा फोर्स का। अब फोर्स को वेलोसिटी के बराबर तो नहीं बोल सकते, डायरेक्शन सेम है लेकिन मैग्नीट्यूड भी सेम है, लेकिन डायरेक्शन सेम मैग्नीट्यूड सेम होने से Physics में काम नहीं चलेगा। इक्वल वेक्टर्स अगर हैं तो उनके फिजिकल क्वांटिटी भी सेम होने चाहिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये इक्वल नहीं है।
तो इसका मतलब इक्वल कब हो सकते हैं? अगर मैंने फोर्स को फोर्स से कंपेयर किया या वेलोसिटी को वेलोसिटी से कंपेयर किया, तब हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये दो velocities same direction same magnitude they are equal, या ये दो forces same magnitude same direction they are equal. तो इसका मतलब फिजिकल क्वांटिटी भी उनकी सेम होनी चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट वेक्टर है हमारे पास नल वेक्टर, ठीक है। नेक्स्ट वेक्टर है हमारे पास नल वेक्टर। तो अब नल वेक्टर क्या है? नल वेक्टर का दूसरा नाम जीरो वेक्टर भी रखा गया है, ठीक है। नल वेक्टर का दूसरा नाम जीरो वेक्टर भी रखा गया है। तो नल वेक्टर और जीरो वेक्टर, तो नल वेक्टर और जीरो वेक्टर इसकी हम बात करें अगर, तो ये क्या है? तो एक्चुअली क्या है कि अगर हम पॉइंट की बात करें, ठीक है, तो फिजिक्स में हम पॉइंट वेक्टर की जब बात करते हैं तो पॉइंट वेक्टर के पास कोई मैग्नीट्यूड नहीं होता है, ठीक है। पॉइंट वेक्टर के पास कोई डायरेक्शन भी नहीं होती है। तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन अगर नहीं है, कोई मैग्नीट्यूड नहीं है, तो ऐसे पॉइंट को हमने फिजिक्स में क्या नाम दिया कि वेक्टर्स के लिए, अगर वेक्टर्स की बात करें तो उसमें वेक्टर्स के लिए हमने उसको क्या नाम दिया? जीरो वेक्टर, ठीक है। तो इसका सिग्निफिकेंस क्या है ये समझ लो कि अगर हमने फोर्स में से फोर्स सब्ट्रैक्ट किया तो हम क्या बोलते हैं? जीरो न्यूटन का फोर्स। हमने वेलोसिटी में से वेलोसिटी सब्ट्रैक्ट किया तो हम क्या बोलते हैं? Zero metre per second velocity. इसका मतलब अगर एक वेक्टर को उसी में से सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए तो हमें क्या मिलेगा? जीरो वेक्टर। तो वहां पे हम बस उसको जीरो, जो जीरो लिखते हैं उस जीरो को हम एक जीरो वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो जीरो वेक्टर की खास बात क्या है? It has magnitude equal to zero, equal to zero and has no specific, no specific direction in space. तो ऐसा वेक्टर हमारे लिए जीरो वेक्टर होता है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैंने ए वेक्टर में से दूसरा ए वेक्टर सब्ट्रैक्ट कर दिया तो ये जो मिलेगा हमें, इसे हम बोलेंगे जीरो वेक्टर, जीरो वेक्टर या फिर नल वेक्टर, ठीक है। तो ये चार वेक्टर्स जो हमने पढ़े, ये बहुत बेसिक बेसिक डेफिनेशन हमने जाननी थी कि अगर हमें पूछा जाए कि कौन सा वेक्टर किस टाइप का होगा, क्या उसमें प्रॉपर्टी होगी, तो हमें पता होना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं, जो नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट वेक्टर है और उसका हम बहुत ज़्यादा यूज करने वाले हैं। तो fifth one is unit vector, fifth one is unit vector. तो पहले इसकी डेफिनेशन क्या है वो लिख लेते हैं। This vector, this vector has magnitude, equal to one, equal to one and has a specific direction in space, specific direction in space. अब यहाँ तक ठीक है, इसका मैग्नीट्यूड वन होता है, इसकी एक स्पेसिफिक डायरेक्शन होती है, लेकिन सबसे जरूरी चीज, this vector, this vector represents, this vector represents the direction of a vector. तो यानी यूनिट वेक्टर की इंपॉर्टेंस क्या है कि ये वेक्टर जो है ये डायरेक्शन दिखाने का काम करता है, ठीक है। तो किस तरीके से ये डायरेक्शन दिखाएगा ये हम देखेंगे। यहाँ पे हम बहुत ही सिंपल सा एक एग्जांपल ले रहे हैं, ठीक है। जैसे मान लो कि हमारे पास एक वेक्टर है ए। अब इस वेक्टर ए का जो ये लेंथ है, मान लेते हैं कि ये लेंथ पाँच है, ठीक है। इसकी कुछ यूनिट होगी, न्यूटन हो सकती है, पाँच मीटर पर सेकंड हो सकती है, ठीक है, कोई भी यूनिट होगी इसके पास। अब अगर मैंने इस वेक्टर का सबसे स्मॉलेस्ट वेक्टर निकाला जिसका मैग्नीट्यूड वन है, ठीक है, तो वो वेक्टर कुछ इस तरीके से हमें शो होगा जिसका मैग्नीट्यूड कितना है, वन। अब ये जो वेक्टर हमने निकाला उसको हम ए वेक्टर की बजाय हम क्या लिखते हैं, ए कैप। तो ये डायरेक्शन दिखाने का तरीका है। तो यानी हम क्या कह सकते हैं, ए वेक्टर और ए कैप, अगर ये ऐसे कैप लगा दिया जाए स्टूडेंट्स तो इसे हम बोलते हैं यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर और डायरेक्शन, डायरेक्शन। और ये हमने क्या लिखा हुआ है भाई, वेक्टर। तो ये भी वेक्टर है, ये भी वेक्टर है, बस इस वेक्टर में फर्क क्या है, जब किसी अल्फाबेट पे आप यूनिट वेक्टर का सिंबल लगाते हो, मतलब यहाँ पे कैप लगा देते हो, तो इस वेक्टर की खास बात क्या है, this vector is just representing the direction. इसके पास मैग्नीट्यूड कितना है, वन। अब वन इतनी कमाल की वैल्यू है कि अगर आप इसको एक डायरेक्शन मानते हैं तो हम क्या करते हैं, ये डायरेक्शन से जिस भी यूनिट, जिस भी मैग्नीट्यूड को मल्टीप्लाई करेंगे ये वेक्टर बना देगा उसको, ठीक है। यानी मान लो कि हमने इस ए कैप से मल्टीप्लाई किया टेन न्यूटन, तो भाई टेन का मतलब क्या है, समझो इस चीज को। टेन का मतलब क्या है कि वो इसको टेन टाइम्स, ठीक है, इसको टेन टाइम्स ऐड कर लेगा। तो यानी इसका टेन टाइम्स आप कैसे दिखाओगे भाई, आप कहोगे सर टेन टाइम्स तो ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, और ये यहाँ हो गया भाई टेन टाइम्स। आपने ऐसे टेन वेक्टर्स, ठीक है, ऐसे टेन वेक्टर्स यहाँ पे अरेंज कर दिए। तो आप इसको क्या लिखोगे भाई, टेन ए कैप न्यूटन। मान लो कि आपने इसको टेन न्यूटन की बजाय मल्टीप्लाई किया होता किससे, टेन मीटर पर सेकेंड। या मान लो कि आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है फाइव के साथ, तो आप कह दोगे five A cap metre per second. या मान लो कि आपको मल्टीप्लाई करना है थ्री के साथ, तो थ्री न्यूटन ए कैप। तो क्या समझ में आया कि ये एक ऐसा वेक्टर है जिसके पास मैग्नीट्यूड कितना है, वन। यानी ये सिर्फ एक मैग्नीट्यूड वन के साथ एक डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, और जैसे ही कोई मैग्नीट्यूड इसके साथ मल्टीप्लाई होता है तो वो मैग्नीट्यूड और ये डायरेक्शन मिलके एक वेक्टर को कंप्लीट कर देते हैं। तो ये यूनिट वेक्टर की सबसे खास बात क्या है भाई, कि ये वेक्टर जो है डायरेक्शन दिखाने का काम करता है, ठीक है, डायरेक्शन दिखाने का ये काम करता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट इसमें प्रॉपर्टी है। तो इसे सब लोग ध्यान रखेंगे, यूनिट वेक्टर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसका सिंबल भी ध्यान रखेंगे भाई। अगर आपने ए के ऊपर वेक्टर का एरो लगाया, वेक्टर है, लेकिन जैसे आप कैप का एरो लगाएँगे आप समझ जाएँगे ये वेक्टर में मैग्नीट्यूड के नाम पे सिर्फ वन यूनिट मैग्नीट्यूड है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगर हम अब वेक्टर का पूरा रिप्रेजेंटेशन देखें, ठीक है, तो हम इसको कैसे देख सकते हैं। आपने सारी काम की बातें जान ली यहाँ पे वेक्टर्स के बारे में। तो बेसिक बातें जानने के बाद अगर हम यहाँ पे देखें तो हम क्या देख पाएँगे, वेक्टर दिखाने का तरीका ये है, जिसमें एक टेल है, मैं वापस थोड़ा रिवाइज करवा देता हूं। ये टेल है, ये हेड है, ये मैग्नीट्यूड है। मैग्नीट्यूड का मतलब क्या है भाई, मैग्नीट्यूड का मतलब क्या है, लेंथ, ठीक है, ये आप पढ़ चुके हैं। वेक्टर दिखेगा ऐसा, लिखा कैसे जाएगा? लिखने का तरीका है कि वेक्टर के ऊपर अगर हम एक एरो डाल दें तो ये तो हो गया ए वेक्टर। अब अगली चीज सुनिए ध्यान से, अगली चीज मैंने आपको बताया था कि वेक्टर में दो चीजें होंगी, एक तो होगा मैग्नीट्यूड और एक होगी डायरेक्शन। एक तो होगा मैग्नीट्यूड और दूसरी होगी डायरेक्शन। अगर वेक्टर को तोड़ लिया जाए तो वेक्टर के हम दो हिस्से कर सकते हैं, डायरेक्शन और उसका मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड का दिखाने का तरीका क्या रखा गया, इस तरीके से। अगर आप दो वर्टिकल लाइंस के बीच में इस ए वेक्टर को बंद कर दें तो ये उसका मैग्नीट्यूड दिखाने का तरीका है। इसे नाम दिया जाता है मॉड्यूलस।
Modulus of a vector, यानी मॉड्यूलस हम इसको रीड करते हैं, ठीक है। ये मैथमेटिकल टर्म है, आपको मैथमेटिक्स में पढ़ाई जाएगी। जो मैथ्स वाले बैकग्राउंड के बच्चे हैं, जिन्होंने नॉन मेडिकल लिया होगा उनको पता होगा ये चीज। अब ये हमें ध्यान रखना है कि इसको हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे। It is modulus of a vector, या फिर इसको शॉर्ट फॉर क्या लिखते हैं, मॉड ऑफ ए वेक्टर, ठीक है। अब ये मॉड ऑफ ए वेक्टर क्या दिखाएगा, आप पढ़ने का तरीका समझ में आना चाहिए भाई सबको। मैग्नीट्यूड है ये, ठीक है। यानी जब मैं ऐसे लिख दूंगा ना, ऐसे लिख दूंगा तो मैं क्या पढ़ूंगा, वेक्टर। क्या है इसके पास, मैग्नीट्यूड भी और डायरेक्शन भी। लेकिन जैसे ही मैं ऐसे लिख दूंगा, ऐसे लिखते ही आपको क्या पढ़ना है भाई, इसको ऐसे लिखते ही आपको पढ़ना है कि ये तो मैग्नीट्यूड है, इसमें डायरेक्शन की बात हम नहीं करेंगे, ठीक है। अब डायरेक्शन की बात कैसे करेंगे, डायरेक्शन की बात ऐसे कर लेंगे, यानी जब ए के ऊपर कैप लगा देंगे तो इसका मतलब हम किसकी बात कर रहे होंगे, डायरेक्शन की। क्लियर? तो हमारे पास सारी चीज आ चुकी है भाई, डायरेक्शन भी आ चुकी है, वेक्टर भी आ चुका है और मैग्नीट्यूड भी आ चुका है। अब इन सबको हमें एक साथ कैसे रिलेट करना है वो देखना है। तो अब से आप इनको कैसे रिलेट करते हो कि एक वेक्टर किससे बनता है, मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाइड विद डायरेक्शन। तो ये हमारे पास प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन है। अब देखिए ध्यान से, जो हमने डायरेक्शन निकाली थी वो यहां से भी हम शो कर सकते हैं क्या, कि ए कैप अगर मैं यहां रख लूं तो ए कैप क्या लिख सकता हूं, ए वेक्टर डिवाइडेड बाय उसका मैग्नीट्यूड। तो यानी direction is equals to vector divided by its magnitude. तो इसको हम ऐसा लिख लेते हैं, जब हमें डायरेक्शन कभी निकालनी होगी तो हम क्या कहेंगे, अगर आप वेक्टर फॉर्म को उसके मैग्नीट्यूड फॉर्म से डिवाइड कर देंगे, ठीक है, तो वेक्टर फॉर्म को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगी, डायरेक्शन। अब यहां पे एक चीज और ध्यान रखने वाली है, जो वेक्टर के पास आपका यूनिट होता है वही यूनिट, यूनिट मतलब जैसे वेक्टर मान लो वेलोसिटी का है तो आप बोलोगे मीटर पर सेकंड, तो आपके मैग्नीट्यूड में भी वो मीटर पर सेकंड अपने आप आ जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे ये न्यूटन में है तो यहाँ पे न्यूटन में आ जाएगा। इसका मतलब अगर आप यहाँ पे कोई यूनिट रखेंगे तो सेम यूनिट यहाँ पे आएगी। तो बताओ इसकी यूनिट क्या होगी, तो आप बोलोगे सर डायरेक्शन की यूनिट थोड़ी होती है, डायरेक्शन तो रिप्रेजेंट की जाती है वेक्टर के लिए, तो इसका मतलब डायरेक्शन के पास कोई यूनिट नहीं होती है। तो यहां पे हम इस चीज को लिख लेंगे कि unit vector, unit vector is a unitless, unitless quantity.
and dimensionless quantity, and dimensionless quantity. तो ये चीज हम वेक्टर के लिए ध्यान रखेंगे भाई। यूनिट वेक्टर कैसी क्वांटिटी है? यूनिटलेस क्वांटिटी है और डायमेंशनलेस क्वांटिटी है। ये जो टर्म डायमेंशनलेस है, ठीक है, डायमेंशनलेस, इसको हम आगे देखेंगे। एक चैप्टर हम पढ़ते हैं यूनिट्स एंड डायमेंशन, ठीक है। तो मैं जो वीडियोस डालूँगा सीक्वेंशियली उसमें आपको इसके बारे में डिटेल में बताऊँगा। अभी के लिए बस आप इसको याद रखें कि unit vector is a unitless and dimensionless quantity. तो यहाँ तक आपको बेसिक बातें सब समझ में आ गई। वेक्टर दिखाने का तरीका, हेड, टेल, मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड कैसे दिखाएँगे, डायरेक्शन कैसे दिखाएँगे, प्रोनाउंस कैसे करेंगे, mod, mod of a vector, ये वेक्टर है और इन सबको हम ऐसे रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें। तो आगे अगर हम बढ़े तो इस पूरे स्पेस को अगर हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के हिसाब से देखें बच्चों, ठीक है, तो हमने तीन डायरेक्शंस बनाई, एक्स, वाई और जेड। जो ये जेड बनाते हैं ना हम, ये ऑब्वियस सी बात है, बोर्ड हमारा टू डायमेंशनल रिप्रेजेंटेशन है, तो हमें ये जेड जो है ये कुछ ऐसे दिखाना होता है। इसको आप सही से विजुअलाइज करना चाहें तो ये कहाँ से आया है, बेसिकली आपने ये खूब फिगर बनाया होगा क्यूब का, ठीक है। अगर हम क्यूब को ध्यान से देखें तो इस क्यूब में ये जो आपका रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, ये वाला जो रिप्रेजेंटेशन है, देखिए ध्यान से, ये हमारा क्या हो गया भाई बच्चों, एक्स, ठीक है, ये हमारा क्या हो गया एक्स, ये हमारा क्या हो गया भाई वाई। अब आप देखिए ध्यान से, 2D में जो ये बाहर आता हुआ दिखाई दे रहा है, ये, ये वाला, ये हमारा क्या है भाई जेड। क्लियर। तो जो हम यहाँ पे ये तीन दिखाते हैं, ये तीनों आपस में क्या होते हैं भाई, म्यूचुअली परपेंडिकुलर। तो ये तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं। आप ये समझ लो एक बॉक्स के एक पॉइंट से तीन परपेंडिकुलर साइड्स अगर हम ड्रॉ कर दें तो यही मिल जाएगा हमें, ठीक है। तो याद रखना ये तीनों आपस में कैसे होते हैं, म्यूचुअली परपेंडिकुलर। क्लियर। तो ये इसी व्यू से उठाए गए हैं। क्लियर। अब यहाँ पे स्पेस में जो वेक्टर्स हम दिखाते हैं, ये अगर हम इन वेक्टर्स की बात करें तो इन वेक्टर्स में ये वेक्टर को एक यूनिवर्सल डायरेक्शन मिल गई, इसको हम आई कैप से रिप्रेजेंट करते हैं। इसको हमने जो डायरेक्शन दी वो जे कैप से, और इसको जो हमने डायरेक्शन दी वो के कैप से रिप्रेजेंट करने की दी, ठीक है। कुछ लोग इसको एक्स कैप भी, वाई कैप भी और जेड कैप भी यूज कर लेते हैं, ठीक है। वो बुक्स में अलग-अलग नोटेशंस आपको मिलते हैं, उसके अकॉर्डिंग ये रख लेते हैं। तो आप क्या समझे, एक्स कैप की अगर मैं बात करूँगा या आई कैप की बात करूँगा तो इसका मतलब क्या है, यूनिट वेक्टर Unit vector along X axis. अब एक्स एक्सिस के अलोंग यूनिट वेक्टर है आई कैप, ऐसे ही आपका होगा J cap, unit vector along Y axis, और K cap unit vector along Z axis. तो अगर मुझे माइनस एक्स एक्सिस को दिखाना है भाई क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, जिस तरीके से हम प्लस माइनस की बोलते हैं, ये डायरेक्शन प्लस ये माइनस, तो एक्चुअली में वही चीज हम यहाँ भी यूज कर लेंगे। तो आप ये समझ लीजिए कि अगर किसी ने आई कैप ये मान लिया है तो इसका जस्ट अपोजिट वाला हम क्या लिख देंगे भाई, माइनस आई कैप। ऐसे ही अगर किसी ने ऊपर मान लिया है जे कैप वाई को, तो नीचे क्या आ जाएगा, माइनस जे कैप। तो आप समझ गए कि अगर कोई प्लस एक्स दिखा सकता है तो माइनस एक्स एक्सिस भी यहाँ पे माइनस आई कैप से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये नोटेशंस आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें। तो अब हमें डायरेक्शंस पता लग गई है, तो अब हम थोड़ा सा जो वेक्टर सीखा है उसको अप्लाई करके देखते हैं भाई कैसे हम उसको लिखेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आपको लैंग्वेज में, लैंग्वेज में आपको लिखा जाता है write a force two newton along x axis, ठीक है, या acting, acting in x direction. अब इसको हम कैसे लिखेंगे वेक्टर फॉर्म में, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको रिप्रेजेंट कर देते हैं। भाई हमें बोला गया है कि ये फोर्स है टू न्यूटन, मुझे पता है फोर्स कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। तो मैंने इस पे फोर्स लिख करके एफ वेक्टर लिख दिया। अब ये जो एफ वेक्टर है, इस वेक्टर में हम क्या लिखेंगे भाई, एक तो मैग्नीट्यूड दे रखा है टू न्यूटन, उसके बाद क्या दिखाना बाकी है, डायरेक्शन। ऑब्वियस सी बात है, अगर हमें बोला है एक्स डायरेक्शन है तो यहाँ पे हम क्या लगा देंगे भाई, आई कैप। तो अब ये नोटेशन क्या बन गया, टू न्यूटन आई कैप या सिंपली टू आई कैप। यहाँ पे हम चाहें तो लिख सकते हैं न्यूटन। तो यहाँ पे हम समझ गए ये वेक्टर को दिखाने का, लिखने का तरीका है, ठीक है। तो अब से जब आप बुक्स पढ़ेंगे, वेक्टर्स पढ़ेंगे, तो आप ऐसे अगर लिखा होगा तो पहचान जाएँगे कि ये क्या लिखा हुआ है भाई, एक टू न्यूटन मैग्नीट्यूड का फोर्स आई कैप मतलब एक्स डायरेक्शन में लग रहा है। अगर इसी तरीके से फोर्स मान लीजिए कि लग रहा होता इस डायरेक्शन में और इसकी वैल्यू होती थ्री न्यूटन, तो हम क्या लिख देते हैं भाई, F is equals to three newton J cap. Clear? तो इसका मतलब आई कैप या जे कैप, इस तरीके से वेक्टर्स की डायरेक्शन जो है वो मैग्नीट्यूड के साथ हम अगर क्लब कर लें तो ये जो बनता है इसको हम क्या बोलते हैं, वेक्टर फॉर्म। तो ये किसी भी वेक्टर का वेक्टर फॉर्म है।
क्लियर? तो इस तरीके से हम वेक्टर फॉर्म में वेक्टर्स को लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अब। तो आगे बढ़े अगर हम, तो नेक्स्ट हमारे पास होता है addition, addition of two vectors, addition of two vectors. तो वेक्टर के एडिशन का, ठीक है, वेक्टर के एडिशन का यहाँ पे हम रूल पढ़ेंगे, लेकिन अभी सिर्फ हम कितने वेक्टर्स के लिए पढ़ेंगे, दो वेक्टर्स के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला रूल है triangle rule, triangle rule of addition. तो रूल बड़ा सिंपल सा है भाई, ठीक है, रूल बड़ा सिंपल सा है, ध्यान से सुनिएगा। अगर आप एक वेक्टर ए और दूसरा वेक्टर बी इस तरीके से ऐड करें कि ए का हेड बी के टेल से, या उल्टा करें बी का टेल ए के हेड से जोड़ दें, ठीक है, ए का हेड बी का टेल, या फिर उल्टा करें कि बी का हेड और ए का टेल, तो इस तरीके से जो आपको यहाँ फिगर मिलेगा, ठीक है, वो कैसा फिगर मिलेगा भाई? अगर मान लो कि हमने ए को ऐसे रखा और बी को शिफ्ट कर लिया तो ये फिगर आपको मिल जाएगा। क्लियर? अब यहाँ पे ट्रायंगल रूल है तो मतलब हमें एक ट्रायंगल बनाना है, लेकिन ट्रायंगल बनाने का एक तरीका है। क्या तरीका है? जो थर्ड साइड होगी आपकी, ये इस थर्ड साइड का टेल टेल पे होना चाहिए और हेड हेड पे। तो ऑब्वियस सी बात है कि आपने ए का एक हेड बी का एक टेल ज्वाइन कर दिया तो एक टेल फ्री है और एक हेड फ्री है, तो टेल पे टेल हेड पे हेड, ये थर्ड वेक्टर बन गया सी वेक्टर। तो इस सी वेक्टर को हम क्या लिखते हैं बच्चों? It is A vector plus B vector. तो ये है addition, addition of A vector and B vector, या इसका दूसरा नेम है resultant of A vector and B vector. अब इसका मतलब क्या है समझ लो। जैसे मान लो कि हमारे पास दो फोर्सेस लग रहे हैं इस तरीके से, इस तरीके से। इन दो फोर्सेस को अगर मुझे रिप्लेस करना है किसी एक फोर्स से, तो वो एक फोर्स हमें कितनी लेंथ का लेना है और किस डायरेक्शन में लेना है वो बताता है ट्रायंगल रूल ऑफ एडिशन। उस फोर्स को नाम लिखते हैं हम रिजल्टेंट। तो दुनिया में कोई भी दो वेक्टर अगर हम लेते हैं, उनको ऐड करते हैं, ठीक है, ऐड करेंगे तो उनका जो रिजल्टेंट होगा वो किस तरीके से हमें दिखाना है और कितनी लेंथ का होगा वो हम ट्रायंगल रूल ऑफ एडिशन से देख सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब आप चाहे टू न्यूटन और थ्री न्यूटन।
दो फोर्सेस लगाएँ या केवल ये फोर्स लगा दें, ये फोर्स वैसा ही काम करेगा जैसा ये दोनों फोर्स मिलके कर रहे हैं। क्लियर? तो इसका मतलब यहाँ पे resultant of A and B का मतलब क्या है कि ये फोर्स सी इन दोनों फोर्स के बराबर हमारे पास रिजल्ट प्रोड्यूस कर सकता है। तो ये होता है हमारे पास ट्रायंगल रूल ऑफ एडिशन। आप इसमें अगर ध्यान से देखें, अगर हम उल्टा करते कि बी का जो हेड है उस पर अगर हम ए की टेल ज्वाइन करते तब भी रिजल्ट नहीं बदलता, देखो वही डायरेक्शन आ रही है, यानी जो रिजल्टेंट है सी वो अब भी उसी डायरेक्शन में जा रहा है और इसकी लेंथ निकालेंगे तो ये अब भी उतनी ही आएगी। ठीक है, अब लेंथ कैसे निकालेंगे ये हम देखेंगे अभी। दूसरा रूल इसमें क्या होता है भाई, दूसरा रूल इसमें क्या होता है, पैरेललोग्राम रूल। ठीक है, तो दूसरा रूल होता है पैरेललोग्राम रूल। तो पैरेललोग्राम रूल ऑफ एडिशन, अब इसमें क्या करना है भाई, फिर से वही दो वेक्टर्स हमने लिए ए एंड बी। तो इसमें तरीका यह है कि आप दोनों वेक्टर्स की टेल को ही ज्वाइन कर दो। ठीक है, दोनों वेक्टर्स की टेल को ज्वाइन करेंगे तो भाई ऐसे हो जाएगा। टेल को ज्वाइन करते टाइम क्या ध्यान रखना है बच्चे, टेल को ज्वाइन करते टाइम ध्यान रखना है कि हमें वेक्टर की डायरेक्शन चेंज नहीं करनी है, उसका मैग्नीट्यूड भी चेंज नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे ए वेक्टर, ए वेक्टर वही डायरेक्शन में आ रहा है, क्लियर, और बी वेक्टर, बी वेक्टर उसी डायरेक्शन में आ रहा है। ठीक है, तो अब यहाँ पे इन दोनों वेक्टर के बीच में ये एंगल थीटा हमने बोल दिया, क्या इसको एंगल ए और बी के बीच का एंगल बोल सकता हूं? बिल्कुल बोल सकते हैं सर। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दोनों की टेल ज्वाइंट है। ठीक है, तो अब यहाँ पे थीटा को हम क्या लिख रहे हैं, angle between A vector and B vector. ठीक है, अब पैरेललोग्राम रूल है तो इसका मतलब दो पैरेलल साइड होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? तो यहाँ पे दो पैरेलल साइड अगर हम बनाएँगे, ठीक है, दो पैरेलल साइड हमने बना ली, एक ए के पैरेलल ए के बराबर, दूसरी बी के पैरेलल बी के बराबर। अब जो वेक्टर हम बना रहे हैं, ठीक है, ये वेक्टर जो होगा ये ये वही सी वेक्टर है, ठीक है, ये वही सी वेक्टर है, उसी डायरेक्शन में भी आ रहा है। इसका मतलब पैरेललोग्राम रूल हो चाहे ट्रायंगल रूल हो, दोनों रूल से हमारा रिजल्टेंट चेंज नहीं होता है। और अगर आप ध्यान से देखें तो ये वो जो दो ट्रायंगल्स हमने बनाए थे, पहले ए का हेड बी का टेल, बाद में बी का हेड ए का टेल, ये उसी दोनों ट्रायंगल को ज्वाइन करने के बाद जो बनता है पैरेललोग्राम, ये वही रिजल्ट है। लेकिन दोनों रूल्स हैं, दोनों रूल्स को रूल्स के हिसाब से हमें ध्यान रखना है। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या देखा हमने कि हम पैरेललोग्राम बना लेंगे।
और पैरेललोग्राम को कंप्लीट करेंगे दो साइड से तो जो हमारा रिजल्टेंट होगा वो कैसा होगा बच्चों? टेल पे टेल और अपोजिट कॉर्नर की तरफ़ हेड, ये हमारा सी वेक्टर होगा। तो अब ये सी वेक्टर फिर से क्या हो जाएगा? A vector plus B vector. अब बच्चों यहाँ पे अगर हम ऐसा लिखें तब भी सेम बात है, ठीक है, यानी ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं होता है एडिशन में। आप A vector plus B vector लिखें या B vector plus A vector, चाहे हम ए के साथ बी का हेड जोड़ें या बी के हेड के साथ ए का टेल जोड़ें, यहाँ पे जो तरीका है वो सेम रहेगा, ठीक है। तो ये सी वेक्टर हमारे पास हो गया A vector plus B vector या B vector plus A vector. तो दोनों रूल अच्छे से हमें ध्यान रखने हैं, इसी तरीके से ही आपको इनको बनाना है। अब ये तो हमने बस क्या सीखा यहाँ से कि वेक्टर को हम दिखाएँगे कैसे, क्लियर, वेक्टर्स को हम कैसे दिखाएँगे। तो अब वेक्टर्स को दिखाने के बाद मैग्नीट्यूड की अगर हम बात करें कि मैग्नीट्यूड भाई कैसे निकालेंगे, क्या तरीका होगा, तो देखिए वो जो मैग्नीट्यूड है जो मैंने कहा था कि जो लेंथ होगी वो कैसे यहाँ पे निकालेंगे, तो magnitude of resultant, resultant vector, तो रिजल्टेंट वेक्टर जो है वो क्या है, दो वेक्टर्स का एडिशन। तो रिजल्टेंट वेक्टर का मैग्नीट्यूड भाई कैसे निकालेंगे हम, तो हमने वही वेक्टर्स ले लिए हैं, बी वेक्टर ले लिया हमने और हमने ए वेक्टर ले लिया। अब इन दोनों वेक्टर्स का हम पैरेललोग्राम बनाएँगे और इन दोनों वेक्टर के पैरेललोग्राम कंप्लीशन के बाद ये जो वेक्टर है ये हमारा सी वेक्टर है, हमने दिखा दिया। अब क्योंकि यहाँ पे ये जो है ये एंगल थीटा हमने बोला, अब ये एंगल अल्फा है इतना और ये वाला जो एंगल है ये कितना है बीटा, ठीक है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू किसके बराबर है भाई, थीटा के बराबर है। अल्फा क्या है, तो एंगल है between A vector and C, C vector क्या है हमारा रिजल्टेंट वेक्टर। ऐसे ही बीटा क्या है हमारे पास, angle between A vector sorry B vector and C vector, मतलब बी वेक्टर और सी वेक्टर के बीच का एंगल है, क्लियर। अब यहाँ पे हम रिजल्टेंट निकालना चाहते हैं, मतलब सी वेक्टर का लेंथ निकालना चाहते हैं, उसका मैग्नीट्यूड हमें निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे हम एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं कि जो हमारा सी वेक्टर है, ठीक है, उस सी वेक्टर से हम एक जो सी वेक्टर है उस सी वेक्टर से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे। तो ये हमारा सी वेक्टर है और इस सी वेक्टर से हम क्या कर रहे हैं, एक परपेंडिकुलर यहाँ पे ड्रॉप कर रहे हैं, ये इस तरीके से।
अब अगर हम पैरेललोग्राम देखें, ये ब्लैक साइड्स वाला पैरेललोग्राम है, तो हम बोल सकते हैं कि ये वेक्टर की जो लेंथ है ये बी है, ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ बी। अच्छा भाई, अगर मैग्नीट्यूड को और तरीके से दिखाना हो तो हम कैसे दिखा सकते हैं? आप अगर किसी वेक्टर के ऊपर सिंबल हटा लें तो सिंबल हटा लें या मॉड लगा दें, ये दोनों ही तरीके क्या हैं मैग्नीट्यूड के। तो आप इस दोनों तरीकों से मैग्नीट्यूड शो कर सकते हैं। तो सिंपली अगर बी बी लिखा हुआ है तो सिंपली बी भी हमारे पास क्या है, मैग्नीट्यूड है, या बी के ऊपर मॉड लगा दिया हमने तो भी वो मैग्नीट्यूड है, ठीक है। तो बी वेक्टर के लिए दोनों ही मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंटेशन में आ सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिंपली बी ही लिख लेता हूँ। अब ये अगर बी है तो मैं बोल सकता हूँ कि ये वाला लेंथ भी कितना होगा भाई, बी होगा। अब क्योंकि ये दोनों साइड्स पैरेलल हैं तो जितना एंगल ये होगा उतना ही एंगल ये होगा कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से। तो ये एंगल अगर थीटा है तो ये भी एंगल कितना हो जाएगा बच्चों, थीटा। अब मैं इतनी लेंथ को यहाँ पे x बोल रहा हूँ और इतनी लेंथ को मैं यहाँ पे y बोल रहा हूँ। अगर ये x और y मैं निकालना चाहूँ तो टेंथ की बहुत बेसिक सी ज्योमेट्री से आपने सीखा होगा, अगर ये एंगल थीटा है तो ये हमारा बेस होगा और ये हमारा परपेंडिकुलर और ये हो जाएगा हाइपोटेन्यूज। तो हम क्या देख सकते हैं, x upon B की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, कॉस थीटा। तो यानी x यहां से कितना आ जाएगा, b cos theta. इसी तरीके से अगर हम y upon B निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा भाई, साइन थीटा। यहां से y की वैल्यू हो जाएगी b sine theta. तो इसका मतलब अगर इस पूरे ट्रायंगल में हम देखें, ठीक है, तो ये वाली पूरी साइड है a और ये हमने अभी अभी निकाल ली, कितना है ये साइड, तो ये x हमने नाम दिया था, यहाँ पे मैं इसको चेंज कर देता हूं तो ये कितना हो जाएगा भाई, b cos theta. और अगर मैं अब इसको चेंज करूं तो ये वाला कितना हो जाएगा भाई, b sine theta. तो अब ध्यान से देखिएगा, जिस ट्रायंगल की मैं बात करने जा रहा हूं वो ट्रायंगल ये है, ठीक है, ये वाला ट्रायंगल है हमारे पास। अब इस ट्रायंगल में हम पाइथागोरस थ्योरम अगर लगा दें तो हमारा रिजल्ट तुरंत आ जाएगा, ठीक है। इस ट्रायंगल में अगर हम पाइथागोरस थ्योरम लगा दें तो तुरंत हमें रिजल्ट ऑब्टेन हो जाएगा। देखिए ध्यान से, तो पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पे हम लगाने जा रहे हैं, बी साइन थीटा और ये पूरा साइड है A plus B cos theta. तो यहाँ पे अगर हम पाइथागोरस थ्योरम लगा दें तो सी वेक्टर जो हमने यहाँ पे लिया था उसका लेंथ हो जाएगा सी या मॉड सी, दोनों ही लिख सकते हैं हम। तो मॉड सी लिखें चाहे सी लिखें, बात एक ही है बच्चों। तो यहाँ पे अगर हम सी निकालना चाहते हैं तो हम क्या कर सकते हैं कि सी का स्क्वायर इसके और इसके स्क्वायर के बराबर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे सी का स्क्वायर पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से a plus B cos theta का whole square plus B sine theta का होल स्क्वायर होना चाहिए। क्लियर? तो अब अगर हम इसको सॉल्व करें, ठीक है, तो यहां से मैं हटा देता हूं। अब अगर हम इसको सॉल्व करें तो यहाँ से यहाँ से आगे हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये टर्म मैंने यहाँ पे छोड़ दी। अब देखिए यहाँ पे ये जो टर्म है इसको मैं यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे c का स्क्वायर किसके बराबर आ जाएगा भाई, इसको ओपन कर लेते हैं तो ये आ जाएगा a square b square cos square theta और b square sorry two a b cos theta. तो ये टर्म तो हमारे पास सिर्फ इससे आ गई, क्योंकि यहाँ पे हमने जो आपने जूनियर क्लास में पढ़ा होगा x plus Y का होल स्क्वायर का फॉर्मूला, वो यहाँ पे अप्लाई कर दिया हमने। और साथ में अब यहाँ पे कितना आ जाएगा भाई, b square sine square theta. तो यहाँ से पूरी टर्म को अगर हम निकालें तो कितना आ जाएगा, ये ए स्क्वायर। इस टर्म को अगर आप ध्यान से देखो तो इस टर्म और इस टर्म में अगर बी स्क्वायर हम कॉमन ले लें तो यहाँ पे अंदर कितना आ जाएगा भाई, sine square theta plus cos square theta. ये ट्रिग्नोमेट्री की एक बहुत ही ब्यूटीफुल आइडेंटिटी है जो आपने पढ़ी होगी टेंथ क्लास में। तो इस आइडेंटिटी के हिसाब से ये बन जाएगा ए स्क्वायर, इसकी वैल्यू वन, बी स्क्वायर और two a b cos theta. तो इसका मतलब हमारे मॉड सी का स्क्वायर या सी का स्क्वायर कितना बन गया भाई, a square plus b square plus two a b cos theta. तो यहाँ से मॉड सी, मॉड सी कितना आ जाएगा, square root of a square plus b square plus two a b cos theta. तो इसको अगर हम ध्यान से समझें तो हम क्या देख पा रहे हैं कि अगर हमारे पास, अगर हमारे पास दो वेक्टर्स हैं, एक वेक्टर ए है और दूसरा वेक्टर बी है, तो अगर दोनों वेक्टर की टेल से टेल हमने ज्वाइन कर ली और उनके बीच का एंगल हमें पता है तो काफी है। ये तीन चीजें, ठीक है, ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं उसके रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड निकालने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो आप ये मैग्नीट्यूड निकालते हैं जो इनके बीच से कहीं जाएगा, इस सी वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड होता है वो इस एंगल और इन दोनों के मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करता है। तो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग क्लास में कि वेक्टर्स के बीच का एंगल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वांटिटी है, क्योंकि इसके बेसिस पे डिसाइड होता है कि वेक्टर सी का लेंथ कितना हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ से सी का लेंथ किस पे डिपेंड करता है भाई, ए वेक्टर के लेंथ, बी वेक्टर की लेंथ और उनके बीच के एंगल पे ये डिपेंड करता है, ठीक है। अब अगर हम बात करें एंगल्स की, तो एंगल्स की बात कर लेते हैं हम। यहाँ पे जो ट्रायंगल हमने बनाया था अभी अभी, उस ट्रायंगल के हिसाब से अगर हम एंगल निकालने की बात करें तो ये जो एंगल बनेगा ये अल्फा बनेगा, हमने बनाया था, ये वेक्टर सी वाला वेक्टर है, और ये पूरी साइड अभी अभी हमने निकाली कितनी है भाई, A plus B cos theta, और ये वाली साइड कितनी है, बी साइन थीटा। तो यहां से अगर मैं ये एंगल अल्फा को निकालना चाहूं तो इस ट्रायंगल से टेन अल्फा कितना लिख सकता हूं भाई, तो टेन अल्फा लिख सकता हूं A sine sorry B sine theta, यानी ये परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, जो कि आ जाएगा A plus B cos theta. अब जैसा कंस्ट्रक्शन हमने इसके लिए किया है, अगर सिमिलर कंस्ट्रक्शन हम बी साइड पे करते, इसको एक्सटेंड करके बी साइड पे करते, तो सिमिलरली हम बी वेक्टर के साथ एंगल निकालते तो वो भी कुछ ऐसा ही निकल के आता, ठीक है। बस फर्क कितना है ध्यान से देखिएगा, जहां ए है वहां पे आप ए को किससे रिप्लेस कर देंगे, बी से। तो यहां पे ए साइन थीटा आ जाएगा और नीचे कितना आ जाएगा भाई, B plus A cos theta. तो मैं इसको कैसे याद करवाता हूं, क्या तरीका है, क्या ट्रिक है, आप ये याद रखिए कि जिसके साथ एंगल बन रहा है वो वेक्टर का मैग्नीट्यूड यहां पे आएगा एक बार, ठीक है। बाकी आप क्या देख पा रहे हैं, जैसे ये टेन है तो यहाँ पे साइन थीटा और कॉस थीटा, मतलब जैसे टेन थीटा होता है वैसा सा कुछ आप इसको याद रख सकते हैं। ये याद रखने के पर्पज से मैं बता रहा हूं। तो जिसके साथ एंगल बनता है वो वेक्टर के साथ उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड यहां पे आता है, ठीक है। तो जो बच गया उसके मैग्नीट्यूड के साथ साइन थीटा और नीचे प्लस में कॉस थीटा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हो। ये एक सिंपल बस तरीका है याद रखने का, क्योंकि हमें ये एंगल अगर निकालने के लिए आता है तो हमें इसको याद रखना पड़ेगा भाई, क्योंकि हम बार बार डेरिवेशन नहीं करेंगे, हम इसको डायरेक्टली याद रखते हैं। तो जो मेडिकल के बच्चे हैं उनको तो मैं बिल्कुल बोल देता हूं कि आपको याद ही रखना है भाई, क्योंकि हम इसका बार बार यूज करेंगे तो आपको ये बार बार डिराइव नहीं करना है, और सभी लोग इसको याद रखते हैं, ठीक है। अब ये जो एंगल है इसका थोड़ा सा हम इसको एनालाइज करते हैं एंगल को, ठीक है, कि एंगल कब बड़ा कब छोटा कहाँ पे कैसे बनेगा। एक बहुत ही सिंपल से फिगर से इसको हम एनालाइज करते हैं। तो देखिए, जब कोई वेक्टर का रिजल्टेंट, मतलब दो वेक्टर्स का रिजल्टेंट जब हम निकाल रहे होते हैं, ठीक है, तो रिजल्टेंट वेक्टर किसकी तरफ ज्यादा झुका हुआ रहेगा, अगर हम इसको देखना चाहते हैं तो इसको हम यहां से देख सकते हैं इस फिगर से, देखिएगा ध्यान से। अगर मान लो कि ये वेक्टर ए है, ठीक है, और ये वेक्टर बी है, मैं सिंपल केस ले रहा हूं बच्चों पहले, ताकि आपको थोड़ा सा फील हो सके कि वेक्टर में एंगल रिजल्टेंट के साथ जो बन रहा होता है उसमें कब एंगल छोटा और कब एंगल बड़ा बनेगा, किस बात पे डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे मान लो कि हमने ये दोनों वेक्टर्स लिए, अब अगर हम यहाँ पे पैरेललोग्राम बनाएँ तो इनका जो रिजल्टेंट होगा वो क्या करेगा, यहाँ इस तरीके से जाएगा। क्लियर? अब ध्यान से देखिएगा, इसने अभी एंगल ये बनाया ए के साथ, ये बनाया बी के साथ। अब अगर मैंने इसमें से किसी एक वेक्टर को छोटा करना शुरू कर दिया, लेट से मैंने बी को छोटा कर दिया, तो अगर मैंने बी को छोटा कर दिया, आप देख भी पा रहे हो यहाँ पे बी इस बार ए से छोटा हो गया, ठीक है। अगर मैंने अब रिजल्टेंट ड्रॉ किया तो आप क्या देख पा रहे हैं भाई, रिजल्टेंट कहाँ जाएगा? ये जो पैरेललोग्राम आपको दिखाई दे रहा है, इस पैरेललोग्राम रिजल्टेंट कहाँ जाएगा? रिजल्टेंट यहाँ इस कॉर्नर की तरफ जाएगा। आप क्या देख पा रहे हैं आप, रिजल्टेंट झुक गया है। किसकी तरफ झुक गया भाई रिजल्टेंट? ए की तरफ झुक गया है। इस बार ए से एंगल कम बन रहा है और बी से ज्यादा बन रहा है। तो अगर हम बी को और छोटा कर दे तो हम क्या देख पा रहे हैं, बी को अगर हम और छोटा कर दे तो हम क्या देख पा रहे हैं भाई, बी को और छोटा करने पे हमारा रिजल्टेंट कहाँ पहुँच जाएगा, इस बार हमारा रिजल्टेंट यहाँ पहुँच जाएगा भाई। इसका मतलब उसका ए से एंगल और कम हो गया है। तो इससे हमने क्या पता लगाया कि अगर दो वेक्टर्स हैं ए और बी, और हमें पता है कि ए का मैग्नीट्यूड बी के मैग्नीट्यूड से क्या है भाई, बड़ा है, तो जो भी इनका रिजल्टेंट आएगा सी वेक्टर, जो भी रिजल्टेंट आएगा सी वेक्टर, उसका ए से एंगल कम बनेगा और बी से ज्यादा बनेगा। यानी रिजल्टेंट हमेशा किसकी तरफ झुका हुआ रहेगा, बड़े वाले वेक्टर की तरफ झुका हुआ रहेगा। तो इसका मतलब अल्फा एंगल छोटा होगा और बीटा बड़ा होगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस अगर एग्जाम में आते हैं तो आप बहुत सिंपली इन डायग्राम की हेल्प से समझ सकते हैं कि वाकई में जो रिजल्टेंट होता है वो हमेशा किसकी तरफ ज्यादा टिल्टेड रहता है, बड़े वेक्टर की तरफ, जिसका मैग्नीट्यूड ज्यादा है। और बड़ा मैग्नीट्यूड बड़ा वेक्टर है तो ऑब्वियस सी बात है उसकी तरफ झुका हुआ ज्यादा रहेगा तो एंगल क्या बनेगा भाई, वहां पे कम बनेगा, ठीक है। चलिए अब कुछ मैग्नीट्यूड की चर्चा कर लेते हैं। हमने देखा कि दो वेक्टर्स के बीच का जो रिजल्टेंट है, दो वेक्टर्स का जो रिजल्टेंट है सॉरी, वो हम इस तरीके से उसका मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट करते हैं, A square plus B square plus two A B cos theta, ये उनका मैग्नीट्यूड है, ठीक है। अब इस मैग्नीट्यूड पे अगर हम देखें तो इस सी वेक्टर की लेंथ सबसे ज्यादा कितनी हो सकती है, यानी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, तो मैक्सिमम वैल्यू हम कितने लिख सकते हैं इसकी भाई, A square B square plus two A B cos theta की मैक्सिमम वैल्यू लिख सकते हैं यहाँ पे वन। तो यानी यहाँ पे हम क्या समझे कि अगर एक वेक्टर ये है और दूसरा वेक्टर ये है, तो अगर आप दो वेक्टर का रिजल्टेंट मैक्सिमम चाहते हैं, वेक्टर्स का रिजल्टेंट मैक्सिमम चाहते हैं, लेंथ चेंज नहीं कर रहे हैं हम, तो दोनों वेक्टर का रिजल्टेंट मैक्सिमम कब मिलेगा भाई? जब दोनों वेक्टर क्या हो जाएँ, सेम डायरेक्शन में। अगर ये वेक्टर और ये वेक्टर पैरेलल हो जाएँ, सेम डायरेक्शन में हो जाएँ, तो एंगल कितना हो जाएगा, थीटा ज़ीरो डिग्री, और कॉस ज़ीरो डिग्री कितना होता है भाई, वन। इसका मतलब ये वैल्यू आ गई। अब ध्यान से देखिएगा, अगर सेम डायरेक्शन में तो क्या बन जाएगा, A square plus B square plus two A B, यानी ए प्लस बी। तो ये जो सी का मैक्सिमम वैल्यू है वो कितना हो गया भाई, ए प्लस बी। तो जब दो वेक्टर सेम डायरेक्शन में होते हैं तब उनका रिजल्टेंट सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। अब अगर मैंने मिनिमम की बात की, यहाँ पे मिनिमम की बात की अगर मैंने यहाँ पे, तो मिनिमम में हमें कितना मिलेगा भाई, A square plus B square plus two A B. अब कॉस थीटा जो है उसको मिनिमम वैल्यू कितनी दे सकते हैं हम, माइनस वन। तो यहाँ पे ये वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई, तो यहाँ पे मैं मॉड लगा देता हूँ क्योंकि मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ, तो कौन बड़ा है कौन छोटा मुझे नहीं पता। तो यानी जो भी वेक्टर्स होंगे हमें बड़े में से छोटे को वहां पे सब्ट्रैक्ट कर देना है। इसका मतलब जब वेक्टर्स अपोजिट में होते हैं, जब वेक्टर्स अपोजिट में होते हैं तो उनका रिजल्टेंट सबसे छोटा हो जाता है, और सबसा सबसे छोटा होगा तो वो कितना हो सकता है भाई, एक वेक्टर में से दूसरे वेक्टर को हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ए माइनस बी। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं यहां से कि जो हमारे वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड है वो ज्यादा से ज्यादा उन दोनों का एडिशन हो सकता है और कम से कम उनका सब्ट्रैक्शन, ठीक है। अब ये जो सी वेक्टर हमने लिखा, क्या इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं भाई? तो बिल्कुल लिख सकते हैं, A vector plus B vector, ठीक है, A vector plus B vector, मैं थोड़ा इसको यहाँ पे लिख देता हूं। तो यहाँ पे हम क्या देख सकते हैं कि जो सी वेक्टर है उसका mod less than equals to A plus B और greater than equals to A minus B, इसका मॉड लगा दिया मैंने। अब क्या इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं? तो बिल्कुल लिख सकते हैं कि C vector A vector plus B vector, तो यानी ए प्लस बी वेक्टर का जो मॉड है, ठीक है, जो मॉड है ये ए प्लस बी से छोटा और बराबर और greater than equal to A minus B होगा, ठीक है। तो ऐसी चीजें एग्जाम में हमसे पूछ ली जाती हैं, तो हमें ये ध्यान रखना है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं अब।
तो नेक्स्ट है दो वेक्टर्स का सब्ट्रैक्शन, ठीक है, दो वेक्टर्स का सब्ट्रैक्शन। अब अगर हम वेक्टर्स में सब्ट्रैक्शन की बात करें, पहले इसको समझ लेते हैं। Subtraction of, subtraction of, of two vectors, subtraction of two vectors. तो सब्ट्रैक्शन ऑफ टू वेक्टर्स क्या है? जैसे मान लीजिए कि हमारे पास वेक्टर ए है, ए, और दूसरा वेक्टर है वेक्टर बी। तो ए वेक्टर और बी वेक्टर की पॉजिटिव डायरेक्शंस हमने यहाँ पे ली। अगर हम बी वेक्टर को उल्टा कर दें, अगर हम बी वेक्टर को उल्टा कर दें तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास, माइनस बी वेक्टर, ठीक है। तो यहाँ से A vector minus B vector, तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं भाई, A vector minus B vector का जो रिजल्टेंट होगा वो कैसा होगा, इस तरीके से हो जाएगा, A vector minus B vector. तो मैं इसको ऐसा समझाता हूं कि यहां पे हम क्या कर रहे हैं भाई, ए वेक्टर में माइनस बी वेक्टर को ऐड कर रहे हैं, ठीक है, ए वेक्टर में माइनस बी वेक्टर को ऐड कर रहे हैं। तो याद रखिए दोनों वेक्टर के बीच का जब भी रिजल्टेंट निकालना हो तो हमें उनके बीच के एंगल को बस प्रेफर करना है। तो अगर मैं यहाँ पे ए वेक्टर और उसमें जोड़ रहा हूं माइनस बी वेक्टर, तो मैं क्या कहूंगा भाई, इनका रिजल्टेंट कैसे आएगा भाई, इनका रिजल्टेंट आ जाएगा A square plus B square plus two A B, उनके बीच का एंगल। अब उनके बीच का एंगल मतलब ए वेक्टर और माइनस बी वेक्टर के बीच का एंगल। तो यहाँ पे अगर मैं इस फाई की बात करूँ तो हम क्या कह सकते हैं भाई, यहाँ पे ध्यान से देखो, अगर ये एंगल थीटा था, ये एंगल फाई है, ठीक है, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि थीटा प्लस फाई की वैल्यू कैसी हो जाएगी भाई, 180 डिग्री। तो यहाँ पे फाई को हम क्या लिख सकते हैं, 180 डिग्री माइनस थीटा। अगर यहाँ पे हम कॉस फाई निकालेंगे तो भाई ऐसे केस में कॉस फाई हो जाता है नेगेटिव, तो ये माइनस कॉस थीटा। तो कुछ लोग यहाँ पे माइनस लिख करके भी रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन मेरा एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, सिंपल सा कहना है कि अगर हमें दो वेक्टर का रिजल्टेंट चाहिए तो क्या इंपॉर्टेंट है, आपको वेक्टर्स की लेंथ पता होनी चाहिए और उनके बीच का angle. Formula remain the same. इसका मतलब जब हम मैग्नीट्यूड निकालते हैं तो माइनस का हमें फर्क नहीं पड़ता है, माइनस सिर्फ डायरेक्शन रिप्रेजेंट करता है, माइनस कभी मैग्नीट्यूड को नहीं चेंज करता है, ठीक है। तो आज क्लास में इतना रखेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम इसका कंटिन्यूएशन पढ़ेंगे। तो जो भी स्टूडेंट्स ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लें। ऐसे वीडियोस मैं आपको डालते रहूँगा, जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, thank you.